सोयाबीन sarson में वायदा कारोबार पर प्रतिबंध के बाद अब सट्टेबाजों ने कपास खली यानी बिनौला खल में जोर लगाना शुरू कर दिया है। जोरदार सट्टेबाजी के चलते हाजिर में कपास के भाव देश भर की मंडियों में 9000 के पार पहुंच गए हैं। बीते दिनों से कॉटन सीड और खली में भी जोरदार तेजी है। कपास खली वायदा 3400 तक पहुंच चुका है। इस बीच cotton seed oil industries association ने केंद्र सरकार से मांग की है कि कपास खली में बढ़ती सट्टेबाजी को देखते हुए इसका वायदा भी बंद कर देना चाहिए। एसोसिएशन की ओर से वित्त मंत्री के नाम लिखे एक पत्र में कहा गया है कि सरकार ने 19 दिसंबर को जिन 7 कृषि कमोडिटी को वायदा बाजार से बाहर किया है, उनमें आम उपभोक्ताओं को राहत मिली है, इसलिए सरकार का यह कदम स्वागत योग्य है। पत्र में कहा गया है कि कॉटन खली को भी वायदा बाजार से हटाया जाए, क्योंकि वायदा बाजार में इस कमोडिटी में भी सट्टेबाजी बढ़ रही है, जिसके चलते भाव काफी उच्च स्तर पर बने हुए हैं। इस वजह से कॉटन उद्योग से जुड़े छोटे कारखाने और छोटे व्यापारियों का काम धंधा बाधित हो रहा है। कई छोटी मिलें कपास की खरीदी ना कर पाने के कारण बंद हो चुकी हैं। उनसे जुड़े कर्मचारी व व्यापारी बेरोजगार हो गए हैं। यदि एसोसिएशन के पत्र पर सरकार ने गंभीरता से विचार किया तो कपास खली का भी वायदा बंद हो सकता है और खली के भाव में गिरावट आ सकती है। हालांकि देश भर में कपास के कुल उत्पादन में कमी की संभावनाओं और बढ़ती सट्टेबाजी के कारण हाजिर बाजार में खली के भाव में जोरदार तेजी है। जानकारों के अनुसार कपास के उत्पादन में कमी देखी गई है। कपास की फसल पिंक बॉल वर्म नामक कीट से बड़े पैमाने पर खराब हुई है और बारिश से भी कपास की फसल को काफी हानि पहुंची है, जिससे कपास की किल्लत देखने को मिली है। जब कपास और कपास बीज की किल्लत रहेगी तो कपास खली कहां से आएगी, ये बड़ा सवाल है। जानकारों के अनुसार व्यापारी अभी बिनौला खल का वायदा बैन करने के लिए इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कीमतों में तेजी बनी हुई है। इस पर जानकारों का कहना है कि कपास और कपास खली में तेजी इसलिए नहीं आई है कि उनमें सट्टेबाजी ज़्यादा बढ़ गई है, बल्कि इसलिए आई है क्योंकि डिमांड और सप्लाई में गैप ज़्यादा देखने को मिला है। डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई काफ़ी कम। जानकारों का कहना है कि जब डिमांड ज़्यादा रहेगी और सप्लाई कम तो भला कीमत कम कैसे हो जाएंगी। दूसरा, जब माल डिमांड के अनुरूप उपलब्ध ही नहीं है तो क्या वायदा बैन करने से कीमतें नीचे गिर जाएंगी। Report, Market Times TV.
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।